Hello everyone, welcome to Target for IQ. आपका बहुत बहुत स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पर। My self Ravindra Kumar. तो स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे 25 अगस्त के सभी इंपॉर्टेंट्स करंट अफेयर की, जो आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए काफ़ी यूजफुल होंगे। तो एक बार जो भी नई व्यूअर्स हैं वो सभी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और प्रेस द बेल आइकन, ताकि करंट अफेयर की कोई भी नई वीडियो की अपडेशन हो आपसे छूटने ना पाए। तो और जैसे कि आपको पता है, हम वीडियो का लास्ट में क्वेश्चन आपसे पुटअप किया करते हैं, जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना होता है। तो चलिए कल की वीडियो के लास्ट में जो क्वेश्चन पुटअप किया गया था उसका आंसर देख लेते हैं। तो कल जो आपसे क्वेश्चन पुटअप किया गया था वो ये था कि हाल ही में एनआरए के लिए आ, केंद्र सरकार ने कितने करोड़ रुपए का फंड रिलीज़ किया है। तो ये क्या है, 1517.17 करोड़। तो आंसर भी काफ़ी स्टूडेंट्स ने दिया। कोशिश किया करें जितने भी स्टूडेंट्स देखते हैं सभी आंसर दिया करें और वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें, ठीक है। चलिए आज के क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार 2019 से नवाजा गया है। मीन्स ये पुरस्कार किसे दिया गया है? तो ये पुरस्कार दिया गया है विंग कमांडर गजानंद यादव जी को। विंग कमांडर गजानंद यादव जी ये हैं, ठीक है, ये इनकी फाइल फ़ोटो है। और इसमें एक खासियत है इस पुरस्कार में कि इस पुरस्कार को राष्ट्रीय साहसिक खेलों के लिए भारत का सर्वोच्च पुरस्कार माना जाता है, ठीक है। जो तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय पुरस्कार है, इसको भारत के जो साहसिक खेल होते हैं उनका सर्वोच्च पुरस्कार माना जाता है और अर्जुन पुरस्कार के बराबर भी इसको माना जाता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ये स्काई ड्राइविंग, पैराशूट जंपिंग ये सब करते हैं, ठीक है। तो इतना आप इसको, और इसलिए इस पुरस्कार को साहसिक, ठीक है, बोला जाता है। तो इतना आप इस क्वेश्चन से याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर दो देख लेते हैं। हाल ही में केंद्र सरकार ने कितनी सालाना आय पर जीएसटी की छूट देने का प्रावधान किया? काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जीएसटी में कुछ रिलीफ दिया गया है, वो कितनी पर ईयरली इनकम पर दिया गई दी गई है वो भी आपको पता होना चाहिए। तो अब दी गई है चालीस लाख, यानी कि चालीस लाख इनकम पर ईयरली जो इनकम है उस पर जीएसटी में कुछ रिलीफ्स दी गई हैं। और आपको याद रखना है जीएसटी में जो पहले जो ये रिलीफ था वो था ट्वेंटी लाख पर, और अब इसको डबल करके चालीस लाख पर कर दिया गया है, ठीक है। आपको याद रखना है जीएसटी यानी गुड्स एंड सर्विस टैक्स कब आया था? एक जुलाई 2017। और वित्त मंत्री कौन थे इस समय? अरुण जेटली जी। तो आपको इतना इस क्वेश्चन से याद रखना है। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री देख लेते हैं। हाल ही में केंद्र सरकार ने राज्य सरकारों किस वर्ग के व्यक्तियों के लिए खाद्य सुरक्षा कानून में शामिल करने का आदेश दिया है? खाद्य सुरक्षा कानून में शामिल करने का पर्पज़ क्या होगा? जो भी फैसिलिटीज़ हैं, जो भी इससे रिलेटेड डिपार्टमेंट्स है, वो सभी उस वर्ग को दी जाएंगी। और आपको याद रखना है राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम कब का था? 2013, 2013, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये जो वर्ग है ये है दिव्यांग वर्ग, यानी कि दिव्यांग वर्ग को अब राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत जो भी उसमें फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाएंगी उसमें शामिल किया गया है। तो आपको इतना इस क्वेश्चन से याद रखना है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर देख लेते हैं।
हाल ही में भारत की पहली शहद परीक्षण प्रयोगशाला किस राज्य में स्थापित की गई है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो ये की गई है गुजरात। कहाँ पर की गई है? गुजरात। गुजरात की राजधानी आपको पता होनी चाहिए गांधीनगर है। और गुजरात के जो वर्तमान सीएम हैं विजय रूपाणी जी हैं। और गुजरात के जो वर्तमान गवर्नर हैं वो हैं आचार्य देवव्रत जी, आचार्य देवव्रत जी। अब गुजरात से रिलेटेड आपको कुछ फैक्ट भी याद करने हैं, जैसे गरबा। गरबा कहाँ का त्यौहार है? गुजरात का है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी कहाँ पर है? वो भी गुजरात में है। गिर नेशनल पार्क कहाँ पर है? गुजरात में है। ब्लैक बक नेशनल पार्क भी कहाँ पर है? गुजरात में है। मरीन नेशनल पार्क भी कहाँ है? गुजरात में है। तो इतने रिलेटेड जो फैक्ट हैं उसको आप कोलरेशन करके पढ़ेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा याद होगा, ठीक है। और जो भी अदर फैक्ट हैं वो आपको सारी वीडियो में धीरे धीरे कवर करा दिए जाएंगे। इससे क्या होगा, आपको बिल्कुल भी स्टैटिक जीके पढ़ने की ज़रूरत नहीं होगी अगर आप daily to daily in current affairs की वीडियो को देखते हैं तो। बाकी काकरापारा एक और याद आ गया, काकरापारा न्यूक्लियर प्लांट कहाँ पर है? वो भी गुजरात में है, ठीक है। तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव देख लेते हैं। हाल ही में चौबीस अगस्त को किस स्वर्गीय नेता की पुण्यतिथि मनाई गई? काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चौबीस अगस्त को अरुण जेटली जी की पुण्यतिथि मनाई गई, जिनके समय में जो जीएसटी था वो लागू हुआ था, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लेते हैं। हाल ही में केंद्रीय सड़क परिवहन राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी जी ने किस प्रदेश में पैंतीस राजमार्ग परियोजनाओं का शिलान्यास किया है? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये क्या है? मध्य प्रदेश, यानी कि एमपी। एमपी में पैंतीस राजमार्ग परियोजनाओं का शिलान्यास किया है। और आपको पता होना चाहिए कि ये केंद्रीय सड़क परिवहन राजमार्ग मंत्री तो हैं ही नितिन गडकरी जी, साथ ही साथ एमएसएमई भी मंत्री हैं, ठीक है। एमएसएमई यानी कि micro small and medium enterprises, सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग मंत्री। तो आपको इतना भी इस क्वेश्चन से याद रखना है। बाकी तो मध्य प्रदेश के सीएम आपको पता ही है शिवराज सिंह चौहान हैं और वहाँ के राज्यपाल आनंदीबेन पटेल हैं, ठीक है। तो आप इतना इस क्वेश्चन से याद रखिएगा। और हाँ, इसकी कुल लागत भी याद रखिएगा, चौरानवे सौ करोड़, चौरानवे सौ करोड़। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन देख लेते हैं। हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने कितने हवाई अड्डों को पचास साल के लिए अडानी ग्रुप को पट्टे पर यानी कि लीज पर दिया है? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये जो हवाई अड्डे हैं वो तीन हैं जो अभी हाल फिलहाल में अडानी ग्रुप को लीज पर दिए गए हैं। वो कौन कौन से हैं? एक तो आप याद रखिएगा गुवाहाटी है, ठीक है, और दूसरा है इसमें जयपुर, और तीसरा है तिरुवनंतपुरम। यानी कि तीन अभी हाल फिलहाल में जो हवाई अड्डे लीज पर दिए गए हैं वो गुवाहाटी, जयपुर और तिरुवनंतपुरम के हैं और इनको पचास साल के लिए दिए गए हैं। ड्यूरेशन कितनी रहेगी? पचास साल। इससे पहले भी तीन हवाई अड्डे थे, वो कौन कौन से थे? बेंगलुरु, लखनऊ और अहमदाबाद। ये तीनों भी किस ग्रुप को हैं? अडानी। यानी कि अडानी ग्रुप के पास अब कुल कितने हवाई अड्डे हो गए? छः हवाई अड्डे हो गए, ये आपको याद रखना है। और हाल फिलहाल में जो कितने पर हवाई अड्डे लीज पर दिए गए हैं? तीन। तो आपको बहुत ही सारे इन्फॉर्मेशन इसमें जितनी भी है वो कलेक्ट करके याद रखनी है। टोटल जो हवाई अड्डे उसके पास अडानी ग्रुप के हो गए हैं छः हैं और अभी हाल फिलहाल में तीन।
तो चलिए क्वेश्चन नंबर एट देख लेते हैं। हाल ही में प्रदान किए गए राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार की राशि कितनी है? तो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार की राशि जो है वो सेवन पॉइंट फाइव लाख यानी कि साढ़े सात लाख रुपए, ठीक है, साढ़े सात लाख रुपए है। जबकि अर्जुन पुरस्कार की जो वो कितनी है? पाँच लाख। तो ये राशि भी आपको याद होनी चाहिए। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन देख लेते हैं। हाल ही में किस देश ने अपने नए संविधान का मसौदा तैयार किया? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, नए संविधान का मसौदा, यानी कि अब वहाँ पर दूसरा संविधान लागू होगा, ठीक है। जैसे हमारे संविधान का मसौदा तैयार हुआ था उसी प्रकार से वहाँ पर भी मसौदा तैयार हो रहा है। तो वो कौन सा देश है? श्रीलंका। श्रीलंका यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये इंडिया है, ये गल्फ ऑफ मन्नार है और ये जाफना श्रीलंका का द्वीप है, काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। यहाँ पर ये था लिट्टे, ठीक है, और ये श्रीलंका है। श्रीलंका की राजधानी कोलंबो आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये हिंद महासागर है इधर। तो जो अपने नए संविधान का मसौदा जिस देश ने तैयार किया है वो कौन सा है? श्रीलंका। और श्रीलंका का प्राचीन नाम बोला जाता है बहुत ज़्यादा शीलोन, ठीक है, क्या था? शीलोन वहाँ का प्राचीन नाम था। बाकी श्रीलंका से आप याद रखिएगा, श्रीलंका के जो वर्तमान राष्ट्रपति हैं वो गोटाबाय राजपक्षे हैं, गोटाबाय राजपक्षे। और जो वहाँ के प्रधानमंत्री हैं वो है महिंदा राजपक्षे। कौन है? महिंदा राजपक्षे। तो आप इतना इस क्वेश्चन से याद रखिएगा। साथ ही साथ जो भारत और श्रीलंका को अलग करती है वो कौन करता है? पाक जल संधि, ठीक है, पाक जल डमरू मध्य, यानी कि ऊपर तो पाक की खाड़ी है और नीचे मन्नार की, और पाक जल डमरू मध्य भारत और श्रीलंका को अलग करता है। इतना आप इस क्वेश्चन से याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन देख लेते हैं। हाल ही में केंद्र सरकार ने ट्रांसजेंडर व्यक्तियों के लिए किस अधिनियम के तहत एनसीटी बनाने का प्रावधान किया है? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। NCT means national council for transgender, ठीक है, national council for transgender persons. तो ये है ट्रांसजेंडर ट्रांसजेंडर व्यक्ति अधिनियम 2020, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या होगा मेनली, जैसे कि जो भी उनके साथ भेदभाव होते हैं, जैसे सार्वजनिक संपत्ति को लेकर या उनके मूल निवास को लेकर या स्वास्थ्य को लेकर या रोजगार को लेकर, तो वो सभी इसमें इस अधिनियम के तहत ख़त्म कर दिए जाएंगे जितने भी भेदभाव होते हैं, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, जो आपको कमेंट सेक्शन में ज़रूर आंसर देना है और वीडियो को लाइक भी करना है, ठीक है। चलिए देख लेते हैं, हाल ही में चर्चा में रही भादभूत बांध परियोजना किस राज्य में है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आंसर ज़रूर दें कमेंट सेक्शन में। और बाकी आपकी जो आंसर की है वो सारे यहाँ पर नीचे प्रोवाइड करा दी गई है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और अपना आंसर देना ना भूलें। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।